नमस्कार। इस हफ्ते के Defence Mantra में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस हफ्ते हम बात करेंगे BRICS Summit की, जो 22 से 24 अक्टूबर को कज़ान Russia में हो रहा है। इसको हम एक कर्टन रेजर शो मानेंगे और मैं आपको बता दूं कि Nitin Gokhale खुद कज़ान जा रहे हैं <clears throat> BRICS Summit को कवर करने, और वहाँ से लगातार हम आपको <clears throat> स्टोरीज़ भेजते रहेंगे, जो जो वो हमें बताएंगे हम आपको अपडेट्स देते रहेंगे। लेकिन शो शुरू करने के पहले एक छोटा सा backgrounder. 2006 में ये चार देश Brazil, Russia, India और China जी एट के आउटरीच Summit के बाद 2006 में ये मिले और इन्होंने तय किया कि ऐसा एक ग्रुप बनाना चाहिए। न्यूयॉर्क में उसी साल यूएनजीए Summit के बाद ये ग्रुप फॉर्मलाइज हुआ। ब्रिक का पहला Summit हुआ 2009 में Russia में। 2010 में South Africa ने इनको ज्वाइन किया और ये तब बना BRICS. तब से लगातार इनकी मीटिंग्स चलती आ रही है। सिक्सटीन्थ मीटिंग होने वाला है twenty second to twenty fourth October Russia में। इस बार पांच नए देश जुड़ रहे हैं इस ग्रुप में, Egypt, Ethiopia, Iran, UAE और Saudi Arabia. तो आइए जानते हैं कि इस बार BRICS Summit में हम किन चीज़ों का उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि बहुत कुछ हो रहा है। Russia का यूक्रेन के साथ वॉर, India और China का एलएसी पर स्टैंड ऑफ, और क्या ये जो नए ग्रुप्स, जो, जो नए देश आए हैं, जो जुड़े हैं इस ग्रुप में, इसका क्या, इसकी वजह से क्या चेंजेस आ सकते हैं इस ग्रुप में, जानते हैं Nitin Gokhale से। नितिन, आप कल Russia के लिए रवाना हो रहे हैं, उसके पहले आपने हमें टाइम दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
My pleasure.
तो लोगों के जहन में ऑब्वियसली एक बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है इस Summit को लेकर, लेकिन मैं उस पर बाद में आऊँगी।
ठीक है।
उसके पहले जो बाकी चीज़ें हैं उस पर थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। तो ये जो BRICS की जो सदस्यता में जो विस्तार हुआ है, क्या लगता है आपको इससे इस ग्रुपिंग के इंटरनल डायनामिक्स और डिसीजन टेकिंग में किस तरह का प्रभाव पड़ सकता है?
देखिए, इसके जो ओरिजिनल चार मेंबर हैं उनका जो प्रभाव है ओरिजिनल मेंबर होने के नाते और बड़ी इकोनॉमीज़ होने के नाते, अर्थव्यवस्था उनकी काफ़ी बड़ी है बाकी लोगों से, उसके नाते उनका उनकी जो अहमियत है, उनका जो महत्व है उस ग्रुपिंग में, BRICS में, वो बरकरार रहेगा। उसमें कोई बदलाव आने की संभावना मुझे नहीं दिखती है। पर उसमें तीन चीज़ें अभी हो सकती है, ये नए जो सदस्य आए हैं इसमें। एक तो ये जो देश सदस्य बन बन गए हैं या अभी भाग लेंगे, इसमें आप देखिए दो मिडल ईस्ट के दो देश हैं या तीन हैं, Saudi Arabia, UAE, Iran, ये तीन हैं और दो अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं जो Egypt और Ethiopia.
Iran, जी।
तो अगर आप BRICS के सर जो ओरिजिनल सदस्य हैं उनका भौगोलिक स्थान देखें मैप पे और इनका भौगोलिक स्थान देखें तो ये कंटिन्यूटी उसमें इस्टेब्लिश होती है, क्योंकि Brazil एक तरफ है, बीच South Africa है, South Africa के पास आप ऊपर नॉर्थ में Egypt और Ethiopia है, उससे ऊपर आएंगे या थोड़ा पूर्व में आएंगे तो Iran, Saudi Arabia, UAE है, उनके ऊपर Iran से सटा हुआ Russia ऑलरेडी है और उसके पूर्व में भारत है।
हम्म
ऐसा अगर आप देखा जाए तो कंटिन्यूटी और कॉन्टिग्विटी इसमें आती है, तो इसमें व्यापार बढ़ने की संभावना ज़्यादा होती है।
जी।
दूसरी बात है कि BRICS का इंटीग्रेशन अन्य देशों के जो ग्रुपिंग्स हैं, जैसे अभी भारत ने आईमेक नाम का एक ग्रुपिंग शुरू किया है, India Middle East Europe corridor, जिसमें UAE, Saudi Arabia, Bharat, ये तीन कॉमन सदस्य हैं जो BRICS में भी अब तीन कॉमन सदस्य हो जाएंगे।
हम्म।
उसमें Iran अभी थोड़ा सा आइसोलेटेड है, पर Iran और Russia के, Iran और चीन के संबंध अच्छे हैं, इसलिए उनका भी इसमें इंटीग्रेशन उनके इकोनॉमी का या आदान प्रदान का, आयात निर्यात का उसमें इंटीग्रेशन होगा।
हम्म।
इसलिए ये एक बहुत सोची समझी मैं समझता हूँ एक चाल है या सोची समझी सोची समझी एक निर्णय लेने की क्षमता BRICS ने दिखाई है। इसलिए मैं समझता हूँ कि ये जो पांच सदस्य जो जुड़ रहे हैं BRICS के साथ, इनका जुड़ना एक महत्वपूर्ण घटना है जो BRICS के लिए भी लाभदायक है और अन्य देश जो इनके आसपास हैं उनके लिए भी लाभदायक है।
जी बिल्कुल, क्योंकि इन देशों के मिलने से और ये इस ग्रुपिंग में वर्ल्ड पॉपुलेशन का 45 परसेंट और ग्लोबल इकोनॉमी का 28 परसेंट आ रहा है, तो ये ग्रुप अपने आप में काफ़ी पावरफुल हो जाएगा।
बिल्कुल, अगर करीब करीब पचास प्रतिशत अगर लोग इसमें पॉपुलेशन के तहत जुड़ रहे हैं तो इनके बदलाव के लिए, उनके लाभ के लिए जो भी निर्णय BRICS लेगा वो उन हमेशा उनके काम आएंगे इस जनसंख्या के लिए।
बिल्कुल।
और BRICS का और एक महत्व इसमें यह है कि ये जो नए सदस्य आ रहे हैं, Egypt है, Saudi Arabia, UAE, ये पश्चिमी देशों का जो ग्रुप है, जो अमेरिका के साथ जिनके अच्छे संबंध है, ऐसे देश भी BRICS में शामिल हो रहे हैं।
हम्म।
इससे BRICS का महत्व बढ़ता है। अब वो गुट जो है वो क्या सोचता है इसके बारे में वो अलग बात है, वो अलग चर्चा का विषय है, पर BRICS का महत्व इससे बढ़ रहा है।
जी। जी। आ, आपने पश्चिमी देशों का के बारे के रिलेशंस के बारे में कहा, लेकिन BRICS ओरिजिनली हमेशा से कहता आ रहा है कि डॉलर का जो हेजेमनी है, डॉलर पे डिपेंडेंस कम होना चाहिए। तो शायद एक कॉमन एक कॉमन जिसको कहते हैं करेंसी, ये शायद डिफ़िकल्ट है, चैलेंजिंग है, लेकिन लोकल करेंसी में ट्रेड करना, इन जो जो सारे देश हैं इनमें लोकल करेंसीज में ट्रेड करना किस हद तक प्रैक्टिकल हो सकता है अभी, क्या लगता है आपको?
इसमें अभी काम काफ़ी बाकी है, काम इसमें करना पड़ेगा। पर आप Russia और भारत का व्यापार संबंध देखिए पिछले तीन सालों से। अब डॉलर में अगर Russia ट्रेड नहीं कर सकता है, Russia इसमें से बाहर निकल गया सैंक्शंस के कारण, इसलिए अब भारत इतनी तेल की खरीदारी कर रहा है Russia से, उसके कारण रुपए में, भारतीय रुपए में Russia को पैसे दे रहा है।
जी।
अब Russia के पास बहुत से रुपए हो गए हैं, पर अगर Russia को और भी कुछ एक्सपोर्ट करना है और और अगर भारतीय जो करेंसी है, आईएनआर जिसको कहते हैं, इंडियन रूपी, ये रूपी अगर एक्सेप्टेबल है UAE में, फ़र्ज़ कीजिए अभी हुआ नहीं है, अगर ये एक्सेप्टेबल है UAE में, Saudi Arabia में या South Africa में, तो ये करेंसी इनके BRICS के तहत कॉमन हो सकती है।
हम्म। हम्म।
अगर वो तय करते हैं कि चलो हम लोग अपने लिए सिर्फ इन इस गुट के लिए या इन देशों के लिए जो सदस्य हैं BRICS के, इनके लिए हम एक कॉमन करेंसी या कॉमन एक करेंसी लेके इसके इसके तहत हम व्यापार कर सकते हैं, ये अगर तय करते हैं हो सकता है।
जी।
पर इसमें एक बहुत बड़ा अड़ंगा इसमें लग सकता है, ये है वो भारत और चीन के संबंध अच्छे नहीं होने के कारण और चीन भारत से बड़ी अर्थव्यवस्था होने के कारण चीन इसको शायद मानेगा नहीं, पर फिर भी ये पॉसिबिलिटी हो सकती है।
लेकिन डॉलर से आते हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक पे, एनडीबी पे, तो फिर से वर्ल्ड बैंक और Indian monetary international monetary fund IMF को चैलेंज करने के लिए शायद एक न्यू डेवलपमेंट बैंक की चर्चा हो रही थी और काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया गया, गया था उसको। तो अब क्या लगता है आपको, अब इतने साल में this is the sixteenth meeting, पहला summit है नए सदस्य सदस्यता के बाद, तो क्या कुछ होगा न्यू डेवलपमेंट बैंक को लेकर, क्या चीज़ें आगे बढ़ेगी एंड क्या ये ग्लोबल ट्रेड में क्या ये कुछ काम कर पाएगा?
काम ज़रूर कर पाएगा। इसमें एक चीज़ ज़्यादा महत्वपूर्ण है और वो है न्यू डेवलपमेंट बैंक को मजबूत बनाना, उसमें और पैसा डालना, जो अभी के जो सदस्य थे उनके बस की शायद वो बात नहीं थी, उन्होंने अपना जो इनिशियल कंट्रीब्यूशन था वो दे दिया था। अब अगर Saudi Arabia और UAE जैसे जो धनवान देश हैं वो अगर इसमें मदद करते हैं तो शायद उसका और प्रोग्रेस हो सकता है न्यू डेवलपमेंट बैंक का, और वो छोटे देशों को फिर यहाँ से कर्ज दे सकते हैं या उनके डेवलपमेंट डेवलपमेंट फंड्स दे सकते हैं, ऐसी संभावना हो सकती है। ये सब संभावना है, अभी उसके ऊपर निर्णय होना, फिर उसके ऊपर उसको इम्प्लीमेंटेशन करना, ये आगे के आगे जाकर क्या करेंगे ये देखना पड़ेगा।
हम्म हम्म। जी, मैंने अपने ऑडियंस को बता दिया है कि ये कर्टन रेजर शो है और जैसे कि आपको सुनाई दे रहा होगा कि दिवाली के ठीक पहले पटाखे भी बजना शुरू हो गया है, तो लेकिन हम ये शो को हम इंटरप्ट नहीं कर रहे। नितिन, इस बार का थीम है strengthening multilateralism for just global development and security, और ये मीटिंग, ये समिट, शिखर सम्मेलन हो रहा है कज़ान में, Russia में। आपको लगता है कि Russia, अभी सिचुएशन है कि वो यूक्रेन के साथ युद्ध चल रहा है, क्या आपको लगता है कि because chair chairship Russia का है, आपको लगता है कि Russia अपना एजेंडा को फर्दर करने के लिए इस समिट को यूज़ करेगा, और अगर करेगा तो किस तरह से करेगा?
Russia करेगा, हर देश इस समिट को अपने तरह से इस्तेमाल करना चाहेगा। अब फ़र्ज़ कीजिए Russia करेगा, Russia बिल्कुल होस्ट है, मेज़बानी कर रहा है इस समिट की, तो और वो जो बाय टर्न उनके पास ये चेयरमैनशिप आई है, तो इसमें कोई उसकी अपना कोई दोष नहीं है या उसने अपने से कुछ किया ऐसे नहीं कह सकते।
जी।
ये कहने के बाद मैं ये कहना चाहूँगा कि Russia अगर इसको इस्तेमाल भी करता है तो उसके जो मित्र देश हैं, चार जो ओरिजिनल सदस्य हैं उसमें से जो चीन और भारत है, ये Russia को पहले से सपोर्ट करते आए हैं यूक्रेन के ख़िलाफ़ या यूक्रेन की जंग में, जो बिल्कुल पश्चिमी देश अमेरिका और बाकी देश पसंद नहीं करते हैं, तो उसमें उनको कोई नई सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है।
हम्म हम्म।
सपोर्ट अगर चाहिए तो शायद उनको Saudi Arabia और UAE से मिलना चाहिए या मिलने के मतलब लेने की कोशिश करेंगे, पर Russia अपने तरह से इस फोरम को यूक्रेन के युद्ध के लिए इस्तेमाल नहीं करेगा, ऐसा मेरा मानना है। पर इस फोरम को अन्य देश जैसे चीन और भारत इसको इस्तेमाल कर सकते हैं एक बायलैटरल मीटिंग करने के लिए या फिर अपने संबंधों में जो खटास एक आई है उसको कम करने के लिए।
जी।
लेकिन ये जैसे कि मैंने प्रोग्राम की शुरुआत में कहा कि दुनिया में अब इस वक्त Iran और इजराइल, Russia और यूक्रेन, India और China, ये सारी जो चीज़ें हैं जो इतना there is tension और इसके दौरान ये Summit हो रहा है, तो ये ग्लोबल ऑर्डर में या ग्लोबल डायनामिक्स में ये जो मीटिंग है ये किस तरह से uh, इसको ये आगे जाएगा? ये Summit?
इस तरह से आगे जाएगा कि देखिए, Russia यूक्रेन के मध्यस्थता करने के लिए भारत ने पहल की है।
जी।
भारत दोनों देशों से, दोनों देशों के नेताओं से मिल चुका है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi मिल चुके हैं, दूसरे एक दूसरे से उन्होंने बातचीत भी की है। तो पहले वो पुतिन से मिले, प्रेसिडेंट पुतिन से, फिर <clears throat> ज़ेलेंस्की से मिले, यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट हैं उनसे।
हम्म।
अब उनका संदेश वो लेकर शायद जब उनकी बायलैटरल मीटिंग होगी, आपस में आपसी बातचीत होगी Modi और पुतिन की, उस समय वो वो संदेश उनको दे दिया जाएगा।
हम्म।
हालांकि भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल इस बीच Russia जाके पुतिन से बात करके आ चुके हैं और वो संदेश उन, उन तक पहुंच गया है।
जी।
तो एक तरफ एक तरफ ये होगा, दूसरी तरफ भारत और चीन जिनका तनाव अभी पिछले चार साढ़े चार साल से चल रहा है, उनके नेताओं को एक मौका मिलेगा।
बिल्कुल।
अगर वो दोनों चाहते हैं, अगर वो दोनों देश चाहते हैं, दोनों नेता चाहते हैं, तो एक दूसरे के साथ उनकी मुलाकात हो सकती है वहाँ साइड लाइंस पे BRICS के। और
यही मेरा सबसे अहम सवाल था कि क्या शी जिनपिंग और नरेंद्र Modi मिलेंगे, क्या बायलैटरल मीटिंग होगी?
ये वो ही दोनों बता सकते हैं या दोनों देशों के नेता बता सकते हैं।
जी।
पर एक ये कहना चाहूँगा कि ये होना ज़रूरी है। वहीं South Africa में जब BRICS की मीटिंग हुई थी तब एक उनकी मुलाकात शी जिनपिंग और Modi की हुई थी, हल्की सी मुलाकात हुई थी, बहुत कम समय एक दूसरे से, वो फ्लीटिंग इंग्लिश में कहते हैं, जैसे क्षण भर के लिए हुई थी शायद इसमें।
फ्लीटिंग, हाँ। हम्म। जी।
तो उस मीटिंग से कोई निष्कर्ष या कोई निर्णय नहीं हुआ था। पर इस बार काफ़ी लोग ये कह रहे हैं कि ऐसा निष्कर्ष हो सकता है या उसमें कोई ब्रेक थ्रू हो सकता है उन दोनों की मीटिंग में। पर ये वहाँ जाके ही पता चलेगा। ये 22 तारीख को शिखर सम्मेलन शुरू हो रहा है, तो 22 को होगी, 23 को होगी या 24 को होगी, किसी को नहीं पता।
जी।
होगी या नहीं होगी ये भी नहीं पता। पर इसी आशा में मेरे जैसे रिपोर्टर वहाँ जा रहे हैं कि इस Summit से ज़्यादा महत्व जो है इन दोनों मीटिंग्स में है, जो Modi और पुतिन, Modi और शी जिनपिंग, इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण है।
जी, हमारे लिए, India के लिए तो सबसे महत्वपूर्ण यही है। हम्म।
तो इसका उद्देश्य जो है मेरे वहाँ जाने का मुख्य कारण यही दो मीटिंग है।
जी। अम, अगले दशक में, अगले दस साल में आप BRICS को कहाँ देख रहे हैं? BRICS का फ्यूचर क्या है आपकी नज़र में? और मेरे ख्याल से ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि इस बार की मीटिंग से क्या-क्या डिसीशंस लिए जाएंगे, किस तरह के जो जो उनका जो प्रेस रिलीज, जो स्टेटमेंट, जो भी उनका कमिटमेंट कमिटमेंट होगा, इससे ये चीज़ ऑफ कोर्स ज़्यादा क्लियर होगी। लेकिन अभी इस वक्त जाने के पहले आपको क्या लग रहा है?
जाने के पहले मुझे ये लग रहा है कि BRICS का महत्व बढ़ेगा और BRICS की जो शुरुआत में एक मंशा थी कि हम एक ऑल्टरनेट प्लेटफॉर्म बने जो IMF, World Bank, America led जो अलायंस है, वेस्ट है, उससे दूर हटकर हम अपनी एक पहचान बनाएं, अपना एक ग्रुपिंग बनाएं जहाँ पे फ्री ट्रेड भी हो, एक दूसरे के लिए पॉलिटिकल सपोर्ट भी हो, एक दूसरे के लिए क्लाइमेट चेंज में या सस्टेनेबिलिटी में जो काम करना चाहिए और जिसके नियम कानून जो है वो अमेरिका नहीं बनाए, हालांकि बल्कि हम खुद को बनाएं और उसको बाकी देशों में इसका प्रचार प्रसार करें।
वेस्ट लेड हम्म हम्म जी।
ये उनकी एक इच्छा थी जब शुरुआत हुई 2009 में, पहला समिट जब हुआ तब। तो इसी को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे जो मुख्य सदस्य हैं इसके, जो जिन्होंने इसकी स्थापना की थी। और आने वाले दस सालों में इसका महत्व बढ़ेगा ऐसा मेरा मानना है, क्योंकि अन्य जो ग्रुपिंग्स हैं, जो नेटो है या यूरोपियन यूनियन है या Anglo Saxon Five Eyes Alliance है, America, UK, New Zealand, Australia, Canada, इनका भी जो एक अलायंस है उसको भी कमज़ोर करने की कोशिश BRICS के सदस्य देश करेंगे। BRICS के तहत करते हैं या अपने से करते हैं वो अलग बात है। और BRICS के अंदर भी एक ग्रुपिंग है जिसकी जिसको रिवाइव करना Russia की बड़ी इच्छा है करने के लिए, और उसका नाम है RIC, R I C, Russia India China, जो चाइना और India के झगड़े के कारण अभी डिफंक्ट पड़ा हुआ है, अभी उसका काम नहीं चल रहा है।
हम्म हम्म स्थगित है। हम्म हम्म।
वो Russia चाहता है कि हम इस ग्रुपिंग को रिवाइव करें। तो आने वाले पाँच या दस सालों में ये सब होने की संभावना है।
तो BRICS की सदस्यता बढ़ गई है, क्या ये नाम अलग होगा ये तो वहीं Russia के बाद मीटिंग के बाद ही पता चलेगा, लेकिन डेफिनेटली बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रुप बनता जा रहा है ये।
और आ, क्या ये आने वाले सालों में एक नए वर्ल्ड ऑर्डर की स्थापना कर पाएगी? अगेन वेट एंड वॉच है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा नितिन जा रहे हैं Russia कल और वहाँ से वो लगातार हमें रिपोर्ट्स और स्टोरीज़ और अपडेट्स भेजते रहेंगे। हम आपको ऑफ कोर्स अपने वेबसाइट पे, अपने यूट्यूब चैनल पे, अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पे देते रहेंगे। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। एंड नितिन, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। आप सबसे मिलते हैं अगले हफ्ते। Thank you.